शिल्प ग्राम में कला, शिल्प, संस्कृति और व्यंजनों के दस दिवसिय उत्सफ ताज मोहतसफ 2023 की शुरवाद पीस फरवरी से होगी देश भर के विबिन प्रांतों के हस्त शिल्पी और कलाकार अपने शिल्प वा कला का प्रदर्शन करेंगे योगी सरकार के निर्देश पर उत्तरप्रदेश परियतन विभाग ताज मोहतसफ को दिव्य और भव्य बनाने में दिन रात चुटा हुआ है ताज मोहतसफ के 31 आयुजन की थीम विश्व बंदुत्व G20 रखी गई है शिल्प ग्राम में करीब 400 स्टॉल बनाए गए हैं जिसमें 15 फूड इस्टॉल भी है वही फंद जोन में बच्चों के लिए जूले रहींगे ताज मोहतसफ भारत की सम्रत कलाओं शिल्प, संस्कृतियों, वियन जनों, नित्य और संगीत को प्रदर्शित करता है ताज मोहतसफ में विभिन विधाओं के सांस्कृतिक कारिक्रम आयुजित किया जाएंगे वही विभिन शेत्रों के अंतरराष्ट्य, राष्ट्य और स्थानिय कलाकारों को ताज मोहतसफ में अपनी कला को प्रदर्शित करने का मौका दिया जाएगा इसके साथ ही सूर सदन में कवी समेलन और मुशायरे का आयुजिन किया जाएगा कुछ हार तरह का हम लोग मिक्स करने कोईश करते हैं लग आजिस का चांस मिलता है स्कूल के बिच्छों का चांस देते हैं और उसके बाद जो Middle Level का का रहे है अस्थानी हैं प्रदेश के अजैस के जो है और फिर लास जो करहुता है उसमें आपलर आडिस्ट है इसे जहें आटेस्ट हैं उनको भी टाह देते हैं जो समें कभी बॉल्योट इस बार ताद महतसफ की थीम विश्व बंदुत्व जी ट्वेंटी रखी गई है थीम के मताबिक ही शिल्पग्राम को सजाया और सवारे जा रहा है शिल्पग्राम को अपनी मनमोहक चित्रकारी से सजाने का काम ललित कला संस्थान के छात्र छात्राओं को सौपा गया है आगरा में लगने वाले दस दिवस ये शिल्पग्राम एवं वेंजनों के महुसव ताज महुसव की शुरुआद इस बार 20 फरवरी से होगी इसकी तित्यों में परिवर्तन कर दिया गया है आप देख सकते हैं इस समय शिल्पग्राम में हम खड़ें और यहां पर तैयारिया शुरू हो चुकी है जो इस बार की थीम रखी गई है वो है विश्व बंदुत्व G20 उसी थीम के अनुसार आप देख सकते हैं इस पूरे शिल्पग्राम परिसर को सजाया और सवारा जा रहा है जो कलाकार है वो अपनी तुलिका की मदद से सहयता से आप देख सकते हैं कि जो यह शिल्पग्राम की दीवारे हैं उन पर वाल पेंटिंग की जा रही है जो थीम है विश्व बंदुत्व तो उसमें जो भी देश पाटिसिपेट कर रहे हैं G20 के उनके मॉनुमेंट्स के सा वहां की कल्चर को भी इसमें प्रदशित करने का प्रदशित किया जा रहा है हमारे साथ ललित कला संस्थान की चात्रा प्रीति शाह है प्रीति किस तरह की पेंटिंग इस बार शिल्पग्राम में ताजवांसन में देखने को मिलेंगी सर आप दे सकते हैं कि जैसा देश में G20 का कारिया चल रहा है तो आपको G20 से सम्मिलित सारी पेंटिंग और G20 के जो सम्मिलित जो 20 कंट्री हैं उनके फेमिस मॉनुमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे और ब्रज की भूमी रादर स्री कृष्ण जी की आपको को मिल जाएंगे कितने दिनों से आप जुटे हुए हैं इस पूरे काम में कितनी टीम बड़ी टीम आपने इसमें लगा रखी है सर अभी इसमें आट बच्चे लगए थे आज आप देख रहे हैं कि वैसे यह अठारा से शूरू होने वाला था तो उसके सारा काम अभी कंप इस बाद की जाएं तो करीब साड़े तीन सो से अधिक शिल्पी इस पार इस ताज महुस्व में शिर्कत कर रहे हैं वहीं देश के विभिन राज्यों के वेंजनों का स्वाथ भी इस बार आपको इस ताज महुस्व में चखने को मिलेगा पंचाब के सी टीवी के लिए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद